नमस्कार, आप देख रहे हैं Shubh 24 News और मैं हूं आपके साथ राधिका। भारतीय रेलवे जयपुर से चार वंदे मातरम एक्सप्रेस ट्रेन चलाने की योजना पर काम कर रहा है। ट्रायल के मानदंड पर खरा उतरने के बाद इन ट्रेनों को जल्द शुरू करने का दावा भी किया जा रहा है। पेश है ये खास रिपोर्ट।
भारतीय रेलवे का गौरवशाली इतिहास रहा है और मौजूदा दौर में वर्ल्ड क्लास सुविधाएँ उपलब्ध कराने में वह लगातार इनोवेटिव आइडिया पर काम कर रहा है। मुंबई से अहमदाबाद के बीच बुलेट ट्रेन चलाने की योजना पर काम हो रहा है। इस प्रोजेक्ट से पहले रेलवे ने दिल्ली से वाराणसी और दिल्ली से कटरा के बीच semi high speed train Vande Bharat को फरवरी 2019 में शुरू किया था। अगले साल तक देश भर में पिचहत्तर वंदे भारत ट्रेन चलाने की योजना है। इसके तहत राजस्थान के चार शहरों से वंदे भारत ट्रेन चलाने की योजना पर रेलवे बहुत तेजी से काम कर रहा है। राज्य में ये शहर जयपुर से दिल्ली, जयपुर से जोधपुर, जयपुर से उदयपुर और जयपुर से कोटा तक चलाने की योजना है। रेलवे सूत्रों के मुताबिक semi high speed train Vande Bharat का पिछले महीने कोटा में ट्रायल हो चुका है, जिसमें ट्रेन की स्पीड 180 किलोमीटर प्रति घंटा नापी गई। बताया जा रहा है कि तय शेड्यूल के अनुसार काम हुआ तो अगले वर्ष दशहरे तक इन चारों ट्रेन में सफर शुरू हो सकेगा। रेलवे इन सब पर 500 करोड़ रुपए खर्च कर रहा है। ट्रेन का डिजाइन इस तरह से बनाया गया है कि इसमें झटके महसूस नहीं होंगे। GPS, CCTV, vacuum based bio toilet, emergency push button, European style chair और हवाई जहाज जैसी लगेज रैक इस ट्रेन की खास विशेषता होगी। जहां तक स्पीड की बात करें तो जयपुर से दिल्ली का सफर एक घंटा और 45 मिनट में संभव होगा, जबकि अभी चार घंटे और 45 मिनट लगते हैं। इसी तरह जयपुर से जोधपुर एक घंटा 45 मिनट, जयपुर से उदयपुर दो घंटे 25 मिनट और जयपुर से कोटा केवल 80 मिनट में पहुंचा जा सकेगा। रेलवे के दावों पर यकीन करें तो निश्चित तौर पर लोगों का समय बचेगा और सुविधाओं से भरी ट्रेन में यात्रा करने का आनंद आएगा। Bureau report, Shubh 24 news.
तो यूं ही बने रहिए हमारे साथ Shubh 24 News में। नमस्कार।